दोस्तो मैं पंकला दावानियां आज शंदेसंड़ कमेंट बक्स में आपके लिए कुछ कमेंटड लाए हूं और हमारी गेंट करते हैं हो और मैं यह वीडियो इसलिए बनाता हूँ कि जो हमारेbn मेर कमेंट करते हैं तो उस वीडियो में थोड़ा जो आइडया होता है वह आइडिया देता हूं हो और उसके बारे में दिक्कत होती हो बताता हूं ठीक है न आज देखें पहले कमेंट किसका सेचिन मेहरा इंजनिटन चलते चलते बंदब ऑगया उसका परफेर वीडियो बनाएं सा एंड़ाइटर को वन फेयस की वीडियो बनाएं सर उसकी वाइडival करने पड़ती है single face की और three face की winding हटा के single face की winding हो जाती है तो हो जाता है जो transformation का होता है उस में बस hour में से winding हो जाता है तो हमारा single face बन जाता है अगले विवर हैं सत्य न आरायन सुमन दहे में oil ठीकने का कवा कारण है और नहीं के का नहीं थे का रहा है लुक्से में तेल भैकता है जिससे की चड़िया को तेल मिल सके और आप थोड़ा कमेंट से रिचा करें तो समझ माएं फिर भी बोलटे नहीं निकलते कैसे चेक करें फिरिस इस बारे में बताएं चर जो आपका रूटर है उसी continuity लासर वेकेंशी क्या होती है सर इस जेनरेटर में फ्रिकैंसी बताई थी नहीं फ्रिकैंसी होती है स्पीट जेनरेटर के वल्टेज के स्पीड क्या होती है तो उसकी विडियो बना रखे वो आप देख सकते हो आगुं है अगले वीपर हैं नम नहीं है से मेरा जनरेटर 15 के वे एका रूटर वाइनिंग किया है पर करेंट नहीं दे रहा है किलिप रिंग सिलीप रिंग रिचार्ज कैसे करें सार्षिर फिल्ड अगली वीवर है राजे सोर फिल्ड गरम होता है है सर्त फिल्ड गरम होता है जब हीट होता है जब गरम होता है जब जब होता है आप एक बाां चेक करें ज़लोड है यब फिल्ड हीट होगी हुआ खराब होती जब बी हो रहा किन बढ़ने हैं संज कुमार मेरा इंजिन hm हो का है उसमें समस्या यह है कि 45 मिनट चलने के बाद सलेंसर से मोबील का चिटा मारता लगता है तो मैं दो बार रिंग भी चेंज कर दिया है लेकिन समस्या नहीं शुल्जी क्या उपाय है बताएं सर आपका जो सलेंडर है जो आपका इंजन है उसमें आपका सलेंसर में जो ओल फैकता है उसमें आपका क्या होता है कि आपने रिंग तो बदल दिया है पर उसमें आपका जो लाइनर होता है लाइनर पे आप खोल के द्वारा नोटिस करना कि लाइनर पे नीचे की तरफ उसमे बार फैक देता है तो आप अपना लाइनर भी चेंज करें समस्या खतम हो जाएगी अगले भी बार है संकरलाल मेरा नाम संकरलाल है मेरा सिंदल फेज जननेटर जिससे बैल्डिंग हो जाती है उसके कनेक्शन नहीं हो पार रहे हैं पिलीज बताएं सिर्ट जिससे आपके बैल कर सकते हैं नितिन चुरसिया सर मेरे पास साथ एच्पी का किलोसकर इंजन है उसका वैल में डिजल जा रहा है कैसे ठीक करें एक वीडियो बनाएं होर हमें बताएं सर आपका जो जननेटर है उसमें आपको डिजल जा रहा है आप अपना पंप चेक करें पंप के पिलंजे खराब होने से डिजल जाता है बोडी कर जाती है तो भी डिजल जाता है पंप से डिजल जाता है और नोजल दिकत करती है तो भी डिजल जाता है मंगल डिजिटल साउंड लाइट सर मेरे पास थिरी फेस अल्टिनेटर 25 के वे का है इसके कनेक्शन बताओं सर आपका जो ट् जल्दी वीडियो डालने वालों transform connection के diagram वह आप देख लेना यह अगले वीबर है संजीव कुमार गोपालपूर टैंक फूल सर पंकच सर ऐसे ही वीडियो बनाए करें अपलोड किया कीजिए सर आपके कमेंटों कर लिए तो हमें अच्छा लगता है जब यह वीडियो बनाते हैं काफी टेम से वीडियो ने आ रही हम जल्दी वीडियो गी डालेंगे और आपको ऐसी वीडियो देती रहेंगे यगले वीवरें केसर आलम सर धाई केवी जन्नेटर में गेज एंड वेट बारे बताएं पांच साथ दस बारा केवी बताएं सर सबका डाटा अलग-अलग होता है और जिस तरीके से आप वाइनिंग करो दो उनका सबका डाटा लिख के रखो और आपको डाटा मिल जाएगा महेश गुजर जन्नेटर का एवरेज कैसे बढ़ाएं सर इस पर वीडियो में बनाऊंगा और इसका एवरेज आप पंप की आपकी जो लोड है उसके एसाब से बढ़ेगा और इसका जो पलेंजर होता है वो पलेंजर अलग-अलग नमबर के आते हैं वो जितनी कम नमबर का डालोगे उतनी एवरेज सही आएगी जी अगले भी बार है हमारे फैजान खान भाई connection तो दिखलाओ सर इसके ओपर मैं वीडियो बनाऊंगा और इसके connection एक से तीन होते हैं एक से चार भी होते हैं और सब क्या अलग-अलग होते हैं जिस तरीके से आप खोलते हो उसी तरीक प्रोब्लम करता है लोड में दिक्कत करता है जब उसके बोल्ट पर मेंगनेट सेक करता है यह हमारे अगले भी बार है जैस्वन पटेल सर तीन के विए पावर ट्रॉन जन्रेटर उसको वाइंडिंग किया रूटर स्टार्टर सिंगल फेस रेस्टेंट सेम और है सब आरा ह सब बाइंडिंग के फिर एवियार लगाया तो बोल्टेज दिम दे रहा है वैसे नहीं हो रहा करने क्या है connection एवियार में सेम रखे हैं च्छर जब चीज आपने सब सेम रखी है एवियार बोल्टेज सब सेम दिखा रहा है आपके फिर भी बोल्टेज कम है तो एक बार दिखाएं और फोटो दिखाएं तो हम उसमें आपको थोड़ा आइडिया देंगे और दोस्तों आज इस कमेंट बॉक्स में इतने कमेंट से और भी कमेंट से तो हम बस इतने कमेंट ले रहे हैं और ऐसे आप कमेंट करते हो जाए ज़्यादा और आपको कमेंट करने के लिए सब्सक्राइब करें पंकच दवानिया चलन को इस लाल बटन को दबा के और नई वीडियो पाने के लिए सबसे पहले मेसिज पाएं अपने मोईल पे इस बेल आइकन को दबा के